जै मातादी साम के नास्ते का टाइम हो चुका है और मैंने सुछा कि मैं आज बनाती हूँ पास्ता इसके लिए मैंने पास्ता बॉil होने के लिए दे दिया है और यहां पे यह सब इंग्रेडिएंस लिया है आप उचा हैं तो और भी बहुत कुछ इसमें मिक्स कर सकते क्योंकि ठंड का टाइम है तो बहुत सारी सबजिया अब लेवल होती है आसानी से तो आप उसको एड़ कर सकते हैं यहाँ पे मैंने तेल को गर्म होने दिया था और मैंने एड़ कर दिया लहसन लहसन क्योंकि थंड में थोड़ा लहसन गर्म होता और टेस्ट भी अच्छा आता तो मैं तो पास्ते में एड़ करती हूँ तो यहाँ पे मैंने लहसन अद्रक एड़ कर दिया और अब मैंने एड़ किया इसमें सिम्बला मिर्च सिम्ला मिर्च जब थोड़ा पक जाए तो अब तब मैं उसमें एड़ करूंगी प्यास और यहाँ पे मैं प्यास को के ब्राउन होने का वेट कर रही हूँ उसके बाद मैंने इसमें एड़ किया टमाटर टमाटर भी आप देख सकते हैं कि पूरी तरह भी पका नहीं है अभी थोड़ा सा इसमें टाइम है और यह जब टमाटर पूरी तरह से पक जाएगा तब मैं इसमें एड़ करूंगी बॉयल पास्ता जो मैंने च्छान कर रखा हुआ था यहाँ पे देखिए मैंने एड़ कर दिया है मेरे घर में थोड़ा ज़्यादा लोग थे तो मैंने थोड़ा सा क्वाइंटिटी ज़्यादा दी है और आप कम भी क्वाइंटिटी दे सकते हैं तो यहाँ पे इस तरह से मैंने एड़ किया है पास्ता पास्ता के एड़ करने के बाद उसमें एक दो मिनट बाद हम एड़ करेंगे पास्ता मसाला पास्ता मसाला पेकॉर्डिंग टू पास्ता क्वाइंटिटी आप अगर जादा है तो दो पैकिक डाल सकते हैं कम है तो एक भी डाल सकते हैं ऐसापके पास 7 lvl हो और यहांपे मैंने पास्ता निकाल लेया है प्लैट में और उसके बाद में इसमें आडकी हूँ टोमाटो सॉस मैंने चिली व्यो नहीं दिया है क्योंकि प्यू बहुत शोटी है और यहां पर मैंने देखिए कि मैंने मिने husband और प्रियू दोनों को शर्ब कर दिया है और जब मैं पास्ता boil कर रही थी तब मैंने उसमें हलका सा oil mix किया था इसे क्या हुआ कि पास्ता एक दूसरे में चिपकता नहीं है और जब चिपकता नहीं है तो घर में बनाने में भी मतलब आप बिदाउट कोई उस तरह का special कोई कडाही यूज नहीं करना पड़ेगा घर का ही जो आप यूज करते उसमें भी बन जाएगा according to test मुझे अच्छा लगा आप भी ट्राय करें आपको भी पसंद दाएगा